Hello everyone, welcome back to my channel Mamta fashion design. तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में कुछ ऐसे यूज़फुल टिप्स लेके आई हूँ जिसे हम यूज़ कर कर अपने घर और किचन के कामों को आसान कर सकते हैं। तो चलिए बिना देर की वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो अगर पसंद आए तो इसे लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। यहाँ देखिए मेरा पहला टिप्स होगा दियों को लेकर। दिया हम दीपावली पे जलाते हैं और दीपावली जाने के बाद हम क्या करते हैं, दिए को धो के कहीं रख देते हैं या फिर इन दिए को कहीं तालाब बावड़ियों में डाल देते हैं, क्योंकि फिर ये हमारे कोई काम का नहीं रहता है। लेकिन आज मैं आपको एक तरीका बताऊंगी, जब भी आप दिवाली के ऊपर दिए को काम ले ले तब आप इसको यूज़ कर सकते हो। तो करना क्या है फ्रेंड्स, कोई भी हमारे पास जो पुराना दिया रहता है वो आपको दिया ले लेना है। तो यहाँ पर देखिए मैं दिया लेके आ चुकी हूँ और इस दिए को हमें क्या करना है कि जो हमारे पास केसर होते हैं तो वो वाला आप केसर ले लीजिए और आपको देखिए इस तरह से इस पर करना है। इससे देखिए दो दो फ़ायदे होंगे। एक तो हमारा जो अगर इसमें धार नहीं है तो बढ़िया से धार बन जाएगी और एक क्या है कि ये जो बुरादा होता है इससे हम अलग-अलग तरीक़ों से यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं एक तरीका आपको बताने वाली हूँ। तो करना क्या है कि देखिए यहाँ हम इस तरह से इसको पाउडर की तरह बना लिए हैं। बनाने के बाद अब हमें इसमें डालना है कोलगेट। तो थोड़ा सा कोलगेट हम इसमें डालेंगे और फिर हमें थोड़ा पानी डाल के और अच्छे से एक सोल्यूशन हमें इसका बना लेना है। तो यहाँ देखिए मैं थोड़ा सा पानी इसमें डाल लेती हूँ और अच्छे से मिक्स करूँगी। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आप दुनिया के कौन से कोने से इस वीडियो को देख रहे हो। जहाँ से भी देख रहे हो उस शहर का नाम ज़रूर से लिखिएगा ताकि मुझे भी पता चले कि मेरी वीडियो कहाँ कहाँ तक पहुँच रही है। तो यहाँ देखिए मैं अच्छे से इसको मिक्स कर ली हूँ और करने के बाद इसका हम यूज़ कहाँ पर करेंगे। तो होता क्या है फ्रेंड्स, देखिए सिंक जो होता है किचन सिंक वो बहुत जल्दी ख़राब होता है या फिर हम साफ़ तो करते हैं लेकिन इसके अंदर क्या है एक पीलापन जम जाता है, अच्छे से इसकी क्लीनिंग नहीं होती है। तो हमें ये जो सोल्यूशन बनाया है वो हम देखिए स्क्रब पे लगा के और अच्छे से इसको साफ़ कर लेंगे, क्योंकि हमने इसमें कोलगेट डाला है और जो दिए का हमने बनाया है पाउडर वो बहुत ही बढ़िया से इसको क्लीन कर देगा। तो यहाँ देखिए मैं अच्छे से इसको साफ़ कर लेती हूँ। फ्रेंड्स, बहुत ही यूज़फुल है और वैसे तो मैंने किचन सिंक के और भी सोल्यूशन बनाए हैं, अगर आपको देखने हैं तो आप मेरे चैनल पे जाके देख सकते हो, इसकी बहुत सी वीडियो अपलोडेड है। और अब देखिए मैं अच्छे से इसको साफ़ कर ली हूँ।
तो फ्रेंड्स ये बहुत ही यूज़फुल है और इस तरह से देखिए हम किचन सिंक को अच्छे से क्लीन कर सकते हैं। तो आप देख सकते हो पहले में और अब में कितना बढ़िया से फ़र्क नज़र आ रहा है। तो ज़रूर इसको ट्राई करिएगा। अब देखिए हमारे पास जो पुराने दिए होते हैं, आप इसको इस तरह से भी यूज़ कर सकते हो। तो होता क्या है, रात के टाइम अगर हम किचन सिंक को साफ़ कर लेने के बाद भी अगर इस तरह से खुला छोड़ेंगे तो इस पाइप में से छोटी छोटी कॉकरोच, मक्खियाँ, मच्छर आने लगते हैं। तो आपको क्या करना है, इस दिए को देखिए उल्टा करके रख देना है, बिल्कुल भी कॉकरोच वगैरह कुछ नहीं आएंगे। तो बहुत ही यूज़फुल है, ज़रूर इसको ट्राई करिएगा। तो चलिए देख लेते हैं हमारा अगला टिप्स। तो देखिए फ्रेंड्स, अभी हम दीपावली पे घर को पूरे को सफाई किए हैं, लेकिन ये जो छोटे मोटे सामान होते हैं, इस तरह के बेल्ट होते हैं और भी जो सामान होते हैं, इनको अगर हम अच्छे से नहीं रखेंगे तो हमें दिक्कत होती है फिर ढूंढने में। तो फ्रेंड्स हम क्या करते हैं कि देखिए इस तरह से इस बेल्ट की फोल्डिंग करके रख देते हैं। इससे ये होता है कि ये जल्दी से इस तरह से बिखर जाता है और फिर हम कहीं पर भी इसको हैंग कर देते हैं और मिलता नहीं है। तो आज मैं आपको एक बहुत ही बढ़िया सा तरीका बताऊंगी इसको फोल्ड करने का। करना क्या है कि देखिए आपको किस तरह से फोल्ड करना है। आप इस तरह से करोगे तो ये सही नहीं रहेगा। तो आपको करना है, इसका जो ये हुक है इसमें से आपको देखिए बेल्ट को इस तरह से निकालना है। फ्रेंड्स ये काम छोटे ज़रूर होंगे लेकिन बहुत ही काम के हैं, क्योंकि इस तरह की जो काम होते हैं हम ध्यान नहीं देते हैं और फिर हमें मुश्किल होता है इनको ढूंढने में और अच्छे से ये ऑर्गेनाइज भी नहीं रहते हैं। तो आप इस तरह से इसकी रोल करके रखिएगा। देखिए बहुत ही बढ़िया तरीका है और इसमें से आप इस तरह से निकालिएगा। देखिए तो कितना परफेक्ट तरीके से देखिए ये रोल हो चुका है, बिल्कुल भी नहीं बिखरता है। ज़रूर इसको ट्राई करिएगा। अगर आपको ये पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करिएगा। यहाँ देखिए मैं दूसरा भी आपको बता देती हूँ, क्योंकि एक में आपको अगर नहीं समझ में आया है तो दूसरा आप अच्छे से देख लीजिए। तो करना क्या है, देखिए ये जो हुक होता है इसमें से आपको बेल्ट को देखिए इस तरह से निकालना है। निकालने के बाद इसको देखिए फिर से निकाल लेना है और जितना बड़ा है उतना आप इसके अंदर से निकाल लीजिए और बहुत ही बढ़िया से देखिए ये सेट हो जाता है इस तरह से। अगला टिप मेरा बहुत ही यूज़फुल है कपड़ों को लेकर। हमारे जो कपड़े होते हैं, जैसे कि हमारी जो साड़ी होती है उसके साथ में देखिए ब्लाउज भी रहता है, पेटीकोट भी रहता है। हम क्या करते हैं, इनको अलग-अलग करके रख देते हैं और फिर मुश्किल होता है इसको ढूंढने में, जब भी हमें पहननी हो तो ये मिलता नहीं है। तो आज देखिए मैं एक आपको बहुत ही बढ़िया तरीका बताऊंगी। इससे क्या है कि आपकी साड़ी के साथ साथ ब्लाउज भी आसानी से मिल जाएगा और एक साथ। तो इसके लिए हमें क्या करना है कि ब्लाउज की जो भी डोरी वगैरह है वो सारी हम खोल लेंगे और फिर हमें देखिए इस तरह से नीचे की साइड में रखना है और साड़ी को हम रख देंगे ऊपर और रखने के बाद ब्लाउज को हमें ऊपर की साइड में फोल्ड कर देना है। साड़ी देखिए जैसे कि हम समेटते हैं पूरा, हम वैसे ही समेटेंगे इसको और फिर हम क्या करेंगे, देखिए इस तरह से ब्लाउज को कर देंगे। यहाँ देखिए मैं इस तरह से फोल्ड कर दी हूँ और इसकी जो कॉर्नर है इसके अंदर हम डालेंगे। अब देखिए ये बिल्कुल भी नहीं बिखरती है और अच्छे से सेट रहेगी। तो बहुत ही बढ़िया तरीका है साड़ी रखने का और एक साथ हमें ये मिल जाएंगे। अगर आपके पेटीकोट इसके मैचिंग का है और अलग अलग है तो आप क्या है कि इस साड़ी में रख दीजिए। नहीं तो क्या होता है कि पेटीकोट हम दो तीन साड़ी के साथ में पहनते हैं तो इसलिए मैं यहाँ पे पेटीकोट नहीं डाल रही हूँ। तो फ्रेंड्स, ये बहुत ही बढ़िया तरीका है और देखिए कभी भी हमें बाहर जाना होता है तो हम साड़ी पहनते हैं और उस टाइम हमें टाइम लगता है इधर उधर ढूँढने में, तो आप इस तरह से फोल्डिंग करके रखिएगा, बिल्कुल भी आपको टाइम नहीं लगेगा, एक साथ ही आपको मिल जाएंगे। तो अगर आपको ये टिप यूज़फुल लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें। तो चलिए देख लेते हैं हमारा अगला यूज़फुल टिप्स। यहाँ देखिए मैंने लिया है संतरा और ये जो संतरे होते हैं हम क्या करते हैं कि इसका जो छिलका होता है हम इसको बेकार समझकर फेंक देते हैं, लेकिन आज मैं आपको एक बहुत ही बढ़िया तरीका बताऊंगी इसका यूज़ करने का। और फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके ज़रूर बता दें कि आप दुनिया के कौन से कोने से इस वीडियो को देख रहे हो। जहाँ से भी देख रहे हो उस गांव शहर का नाम ज़रूर से लिखिएगा ताकि मुझे पता चले कि मेरी वीडियो कहाँ कहाँ तक पहुँच रही है। तो यहाँ देखिए मैंने संतरे के छिलके को अलग कर लिया है और अब मैं छोटे-छोटे इस तरह से टुकड़े में कट कर रही हूँ इसको। तो फ्रेंड्स, आपको लगता होगा कि आखिर ये क्या करने वाले हैं, तो फ्रेंड्स आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा और आपकी जो रोज़-रोज़ की समस्या है वो इससे मिटने वाली है। तो क्या हम ऐसा बनाएंगे जिससे आपकी समस्या मिटने वाली है? तो फ्रेंड्स करना क्या है कि यहाँ हम डालेंगे देखिए थोड़ा सा गेहूं का आटा। आटा डालने के बाद हमें इसको मिक्स करना है। तो देखिए हाथ से हम इसको मिक्स करेंगे तो ये जो आटा है वो इसके ऊपर कवर हो जाएगा। देखिए इस तरह से हमें कवर कर लेना है। थोड़ा सा हम इसमें डाल देंगे पानी ताकि क्या है कि अच्छे से ये इसमें लग जाए। फ्रेंड्स होता क्या है कि देखिए हमारे घर में हम साफ़ सफाई तो करते हैं लेकिन चूहे हमारे घर में इतने हो जाते हैं और अगर वो चूहे हमारे घर में रहेंगे तो साफ़ सफाई का भी कोई नहीं होता है कि हमने साफ़ सफाई की है, क्योंकि अगर कोई भी सामान हम रखते हैं तो उसको कट कर देते हैं और फिर से वो ऐसे ही बिखेर देते हैं। तो इस तरह से हमारा कोई काम नहीं निपटता है और साफ़ सफाई भी अच्छे से नहीं होती है। तो फ्रेंड्स आप ये वाला जो तरीका है वो अपनाइएगा और अगर आपके घर में चूहे हैं तो वो चूहे जड़ से बाहर चले जाएंगे, क्योंकि हमने इसमें मिलाया है संतरे का छिलका और ये बहुत ही कड़वा होता है, चूहों इसको खा के तुरंत भाग जाते हैं। फ्रेंड्स बहुत ही बढ़िया तरीका है और यहाँ मैंने गेहूं का आटा इसके ऊपर लगा दिया है ताकि क्या है कि चूहे को पता नहीं चलेगा और वो इसको खाने के लिए आएंगे और जो ये संतरे के छिलके हैं उसको खाने से उसके पेट में इतनी हलचल होगी और बाहर जाने के लिए मजबूर हो जाएंगे। फ्रेंड्स बहुत ही बढ़िया तरीका है और आप इस तरह से देखिए टुकड़ों को एक पेपर में डाल दीजिए और जहाँ पर भी चूहे हैं वहाँ पर आप इसको रख दीजिए। आप देखोगे कि घर में जितने भी आपके चूहे थे वो सारे बाहर चले जाएंगे। बहुत ही यूज़फुल ट्रिक है, ज़रूर इसको ट्राई करिएगा। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में आपको सबसे यूज़फुल टिप्स कौन सी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसे यूज़फुल वीडियो के साथ। Bye bye, take care, thank you for watching.